Hello friends, welcome to Anupam Creations. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही खूबसूरत सिंगल कलर की डिज़ाइन शेयर कर रही हूँ। ये डिज़ाइन दिखने में जितनी खूबसूरत है, बनाने में उतनी ही इजी भी है। इसे beginers भी आसानी से बना सकते हैं। इसे आप अपने किसी भी knitting प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं और आप चाहें तो इसे border की तरह भी यूज़ कर सकती हैं। ये फोर फंदों की डिज़ाइन है, इसलिए इस डिज़ाइन को बनाने के लिए जब हम फंदे डालेंगे वो फोर के मल्टीपल्स में डालेंगे। ये टू रो की डिज़ाइन है। यहाँ मैंने सिक्सटीन फंदे डाले हैं, टू रो का border बना है जो कि दोनों ओर से उल्टे उल्टे फंदों से बनाया गया है। अगर आप ये डिज़ाइन डालना चाहती हैं तो आप किसी भी तरह का border बना करके ये डिज़ाइन डाल सकती हैं। अब हम डिज़ाइन बनाना स्टार्ट कर रहे हैं। डिज़ाइन की फर्स्ट रो क्या करेंगे, हम पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बिन लेंगे। दो फंदे हमने उल्टे बिन लिए हैं। अब हमें इन दो आगे वाले दो फंदों पे डिज़ाइन बनानी है, तो दो फंदे ये हो जाएंगे, इन दो फंदों पे बनाएंगे डिज़ाइन तो वो चार फंदे हो जाएंगे। उनको क्या करेंगे, आगे की तरफ करेंगे और ये दो फंदे जो हैं इनमें पीछे वाले फंदे, इस वाले फंदे को हम सीधा बुन लेंगे। आप चाहें तो फंदा उतार के भी बना सकती हैं, लेकिन मैं इस तरह से बनाऊंगी तो ये आसानी से बन जाएगा और जल्दी बनेगा। तो पहले पीछे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे और फिर आगे वाला जो पहला वाला फंदा उसको सीधा बुन लेंगे। इस तरह से दो फंदों से दो फंदे बना लेंगे। ये हम इस तरह से क्या करते हैं, हम लोग इस तरह से केबल बनाते हैं। अब ये चार फंदों की डिजाइन हो गई है। फिर क्या करेंगे, उनको फिर से अपनी तरफ करेंगे और यही चार फंदे हम फिर से रिपीट करेंगे। क्या करेंगे, ये एक फंदा उल्टा बुना और ये दूसरा फंदा उल्टा बुना, दो फंदे हो गए। अब इन दो फंदों पे डिजाइन बनानी है, उनको आगे करेंगे और ये पीछे वाला फंदा इस तरह से थोड़ा ढीला करके पहले इसको सीधा बुन लेंगे, इस वाले पहले दूसरे वाले फंदे को, इसको जो है हम सीधा बुन लेंगे, स्लिप नहीं करेंगे और इसके बाद आगे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। इस तरह से दोनों फंदे एक साथ से स्लिप कर देंगे और हमारे दो फंदों से दो फंदे बन जाएंगे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। क्या करना है, उनको अपनी तरफ करना है, दो फंदे उल्टे बनाने हैं, उनको पीछे करना है और इन दो फंदों पे डिजाइन बनानी है। कैसे बनानी है, इस फंदे को थोड़ा ढीला करेंगे पीछे वाले को और एक सीधा फंदा बुन लेंगे, फिर आगे वाले से एक सीधा फंदा बुन लेंगे। अब, अब दोनों को एक साथ स्लिप कर देंगे, फिर उनको अपनी तरफ करेंगे और दो फंदे उल्टे बुन लेंगे, क्योंकि शुरू में जब हमने बनाया है तो दो फंदे उल्टे ही बनाए हैं। ये पहला फंदा हमने स्लिप किया है तो इस ये जो है हमारी राइट साइड है, इसलिए ऊन को पीछे करके ऊन को आगे करके इसको सीधा बुन लेंगे। इस तरह से हमारी फर्स्ट रो कंप्लीट हो जाएगी। अब हम डिजाइन की सेकंड रो पर हैं। डिजाइन की सेकंड रो बहुत ही आसान है।
इस रो में हमें क्या करना है, पहला फंदा तो हम स्लिप कर लेंगे। आप चाहे तो इसे उल्टा बुन सकती हैं क्योंकि ये बैक साइड से है, इसे आप उल्टा बुन सकती हैं, लेकिन मैंने स्लिप किया है इसलिए स्लिप कर लेंगे। अब हमें क्या करना है, हमें दो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं, जो मैंने आगे से उल्टे बुने थे ये हमें सीधे दिखाई दे रहे हैं, तो इन्हें हमें सीधा ही बुनना है। सीधा बुनने के लिए हम क्या करेंगे, उनको आगे ले जाएंगे और दोनों फंदे सीधे बुन लेंगे। अब इसके बाद वाले फंदे हमें दोनों उल्टे दिखाई दे रहे हैं, उनको अपनी तरफ लाएंगे और इन दोनों फंदों को उल्टा बुन लेंगे। ये दोनों फंदे उल्टे बुने। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है, उनको आगे करना है, दो फंदे सीधे दिखाई दे रहे हैं, उन दोनों को सीधा बुन लेना है, उनको अपनी तरफ करना है, दो फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं जो कि हमने केबल बनाए थे, ये वो फंदे हैं, दो उल्टे दिखाई दे रहे हैं, उनको उल्टा बुन लेना है। फिर उनको आगे करेंगे, दो फंदे सीधे और उनको अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है डिजाइन की सेकंड रो जो कि बैक साइड से है, इसी तरह से हम बना लेंगे। लास्ट में एक फंदा बचा है, उनको अपनी तरफ आगे करके पहला फंदा हमने स्लिप किया था और इसको हम उल्टा बुन लेंगे। इस तरह से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो जाएगी। पीछे से डिजाइन इस तरह से दिखाई देगी और आगे डिजाइन इस तरह की दिखाई देगी। बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही सरल डिजाइन है। एक बार मैंने बनाया है, अब आपको मैं एक बार फिर से बना के दिखाती हूँ कि ये डिज़ाइन किस तरह से बनानी है। इससे सरल डिज़ाइन आपने आज तक कभी नहीं बनाई होगी। कैसे बनाएंगे, ये देखिए, ये पहला फंदा हम स्लिप कर लेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे। अब देखिए, जब एक बार हम डिज़ाइन बना चुके हैं तो हमें दिखाई दे रहा है कि हमें किस तरह से बनाना है, तो इसमें कुछ सोचना समझना है ही नहीं। ये देखिए, दो फंदे उल्टे दिखाई दे रहे हैं, दो फंदे उल्टे बना लेंगे, उनको पीछे करेंगे। अब आगे वाले इन दोनों फंदों में डिजाइन बनाएंगे। कैसे बनाएंगे, ये दोनों फंदे हैं, इनमें पीछे वाला फंदा, ये जो है सेकंड वाला नंबर का फंदा, इसको हम पहले बुन लेंगे सीधा और इसको स्लिप नहीं करेंगे। इसके बाद आगे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। इस तरह से फोर फंदे की डिजाइन बन जाएगी, दो फंदे उल्टे और दो फंदे में केबल। फिर ऐसे करेंगे, उनको अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे उल्टे बुनेंगे, उनको आगे की तरफ करेंगे। इन दो फंदों में डिजाइन बननी है। कैसे बननी है, पीछे वाला सेकंड नंबर का फंदा इसको इस तरह से ढीला करके पहले इसको सीधा बुन लेंगे और फिर इसके बाद आगे वाले फंदे को सीधा बुन लेंगे। इस तरह से एक केबिल ऐसी बन जाएगी। पूरी रो हमें इसी तरह से बनानी है। दो फंदे उल्टे बनाने हैं और दो फंदों पे केबिल बनाना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन को दबाएं जिससे कि आपको मेरे वीडियो सबसे पहले मिल सके। अगर आपको मेरी ये डिज़ाइन पसंद आती है, इस डिज़ाइन को बनाने का ढंग, समझाने का ढंग अच्छा लगता है तो प्लीज़ आप इसे लाइक करें, कमेंट करें और अपने साथियों के साथ शेयर करना ना भूलें।
अब हम डिज़ाइन की सेकंड रो पर हैं। टू रो की ही डिज़ाइन है, ये डिज़ाइन की लास्ट रो है। पहला फंदा स्लिप कर लेंगे, ऊन को आगे करेंगे, दो फंदे सीधे ये देखिए दिखाई दे रहे हैं, इन दोनों को सीधा बुन लेंगे। उनको अपनी तरफ करेंगे, दो फंदे जिनसे केबल बनाए हैं वो हमें उल्टे दिखाई दे रहे हैं, उन दोनों फंदों को उल्टा बुन लेंगे। अब हमें पूरी रो में कैसे बनाना है, ऊन को आगे करके दो फंदे सीधे बनाना है और ऊन को अपनी तरफ करके दो फंदे उल्टे बनाना है। पूरी रो जो कि हमारी बैक साइड से है, इस तरह से बनानी है कि दो फंदे हमें सीधे बनाने हैं और दो फंदे उल्टे बनाने हैं। ये देखिए लास्ट में हमने दो फंदे सीधे बिन लिए हैं, शुरू में दो फंदे सीधे थे और लास्ट वाला फंदा हम उनको अपनी तरफ करके उल्टा बिन लेंगे। इस तरह से हमारी सेकंड रो कंप्लीट हो जाएगी और ये डिज़ाइन हमारी इस तरह से बन करके दिखाई देगी। इस डिज़ाइन को आप किसी भी निटिंग प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं और आप इसे चाहें तो border की तरह भी किसी निटिंग प्रोजेक्ट में डाल सकती हैं। फ्रेंड्स, आशा करती हूँ आपको ये डिज़ाइन बहुत पसंद आई होगी, क्योंकि ये डिज़ाइन देखने में भी सुंदर है और बनाने में तो इतनी इजी है कि मुझे लगता है शायद आपने इतनी इजी डिज़ाइन आज तक नहीं बनाई होगी। तो फिर देर किस बात की है, तुरंत सिलाई उठाइए, ऊन उठाइए और ये डिज़ाइन डाल लीजिए। तो फिर मिलते हैं कल एक नई वीडियो के साथ, एक नई डिज़ाइन के साथ। तब तक के लिए जय माता दी।